हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सब अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ये प्याज, टमाटर, मिर्ची लेकर आई हूँ और इवनिंग टाइम है, बच्चों की छोटी सी भूख के लिए यहाँ पर मैं बनाने जा रही हूँ अंडे की ऑमलेट। आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने प्याज कट कर ली है, मिर्ची और टमाटर, और यहाँ पर मैं बना रही हूँ अंडे की ऑमलेट। और मैं ये ऑमलेट इसलिए बना रही हूँ, ये इसलिए दिखा रही हूँ आपको क्योंकि यह बनाने जा रही हूँ मैं ओवन में, और जो कि मैंने अभी लिया था माइक्रोवेव ओवन, क्योंकि जैसे कि धनतेरस पर मैंने लिया था तो मैंने अपने हाथ से उसमें कोई चीज़ नहीं बनाई थी और मेरे हस्बैंड जी ने उसको मतलब चला के चेक कर लिया था और उसमें एक दो चीज़ें बना ली थी, जैसे कि दूध को भी हमने गर्म किया था और वगैरह कई सारी चीज़ें मतलब आ, मतलब कर ली थी। तो मैंने शुरुआत नहीं की थी उसमें कि मैं कैसे इसमें बनाऊं, क्योंकि कोई भी चीज़ होती है ना, जब उसको हम जानते नहीं हैं उसके बारे में तो ऐसा लगता है कि ये मुश्किल है, लेकिन जब चीज़ों को देखते हैं, करते हैं तो फिर वो आसान हो जाती है। तो लेकिन अभी मेरे लिए मुश्किल था ओवन को चलाना, लेकिन फिर भी मैंने ट्राई कर रही थी। तो मेरे लिए मैं अपनी पहली रेसिपी इसमें ट्राई कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अंडे का बैटर बना करके इसमें टमाटर, हरी मिर्ची और प्याज और यहाँ पर ब्लैक पेपर और मैंने इसमें चाट मसाला और थोड़ा सा नमक डाल करके इस तरह से सादा ये बना रही हूँ। और सर्दी सीज़न है तो अंडे मेरे बच्चे, मैं अपने घर में बच्चों को अंडे दे देती हूँ। तो यहाँ पर मैं ऑमलेट बना रही हूँ। तो इसका मैं कर रही हूँ अपनी तरफ से, आ, मतलब पहली बार मैं इसमें बना रही हूँ, कहने का मतलब यह है। तो चला कर के दिया मैंने, हस्बैंड जी ने बताया भी था उन्होंने, तो मैं देख रही थी और सीख भी रही थी। तो यहाँ पर मैं उसको बनाने रख दिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सामने से देख सकते हैं ऑमलेट बन रहा है। तो पहले ही बीच में हमने इसको चेक किया था, क्योंकि कुछ टाइम हमने इसको सेट किया था, तो उस टाइम जितना टाइम सेट किया था, शायद मुझे लगता है दो मिनट का किया था, तो उसमें वो पूरी तरह से बना नहीं था, बीच में से कच्चा था। तो फिर इसमें टाइम और सेट किया, क्योंकि ऐसे ऐसे करके पता चलेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर वो पूरा टाइम ख़त्म हो गया और ऑमलेट मेरा बन करके हो गया तैयार, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो इसके बारे में बताने आते हैं ना, वो आए नहीं, जो कि एक माइक्रोवेव ओवन है या फिर मेरे पास जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन ली थी तो उसको भी बताने आए थे सेट करने के लिए और ओवन के लिए भी बोल रहे थे, लेकिन आए नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरा ऑमलेट बन करके हो गया तैयार। इतना अच्छा मतलब ऑमलेट बना है ये, और खुशबू आ रही थी जब ये बन रहा ना बन रहा था ना, तो ओवन में से खुशबू आ रही थी और ये एकदम से अच्छा वाला सिका है। आप देख सकते हैं टमाटर कितने अच्छे से मैसी दिख रहे हैं आपको। और यहाँ पर ये दूसरा वाला एक बना दिया है, अब ये दूसरा वाला रख दिया है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ओवन कैसा लगा, और पहली बार मैं इसमें ऑमलेट बना रही हूँ तो ऑमलेट कैसी लगी और मतलब कैसी लगी इसकी आपको रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने एक ऑमलेट में से आ, तो बच्चों के लिए कट करके दे दिया है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। मेरे बच्चे बता रहे थे, हस्बैंड जी ने और बच्चों ने खाया था तो बहुत ही टेस्टी बता रहे थे। और यहाँ पर ये दूसरा वाला जो कि ये भी बन करके हो गया है तैयार, तो इसको भी निकाल लेते हैं प्लेट में। और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बन गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने इसमें ब्लैक पेपर और चाट मसाला भी डाला है। अपनी तरफ़ से कोई भी चीज़ हम अपनी किसी भी रेसिपी में डाल सकते हैं ताकि उसका अलग से टेस्ट आए, कुछ न्यू भी होना चाहिए। तो सादा लोगों को बनाते मैंने ज़्यादा देखा है। तो फ्रेंड्स मैंने बनाया तो ऑमलेट, तो कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। और मैं तो फ्रेंड्स यह क्लिप है मॉर्निंग की और मैं उसके बाद वीडियो शूट ही नहीं कर पाई और आप देख सकते हैं तो हम कहीं जा रहे हैं। तो मैं और मेरी जिठानी और उसकी उनकी बिटिया, तो हम जा रहे हैं दिल्ली, आप देख सकते हैं। और दिल्ली किस लिए जा रहे हैं ये आगे की वीडियोस में मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। अभी थोड़े दिन के लिए सस्पेंस रहेगा, तो प्लीज़ मेरी वीडियो में बने रहिएगा और आगे के ब्लॉग भी ज़रूर देखिएगा। तो बहुत ही अच्छा मतलब आ, मतलब आपको अच्छे अच्छे ब्लॉग आगे से देखने को मिलेंगे, क्योंकि आ, वो छोटा सा सस्पेंस अभी मैं रख रही हूँ, आगे जाके मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये गाज़ीपुर मंडी पड़ती है और जो कि हमारे जहाँ हम रहते हैं गाज़ियाबाद में, वहाँ से थोड़ी सी ही आगे पड़ती है। तो यहाँ पर मैं ये इसलिए वीडियो शूट किया क्योंकि यहाँ पर जो एक तो मंडी पड़ गई और यहाँ पर एक है आ, मतलब कचरे का बहुत बड़ा यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि <laughs> बहुत बड़ा ऊंचा यहाँ पर पहाड़ जैसा है। तो यहाँ पर इतने पक्षी यानी कि चील वगैरह होती हैं, जैसे कि कोई गंदगी वगैरह खाते हैं ना उस तरह से। तो यहाँ पर देखते ही बन रहा था, हंसी भी आ रही थी कि इतने सारे पक्षी यानी कि चील वगैरह या फिर कौवे वगैरह यहाँ पर बैठे थे। तो इस टावर को आप देख सकते हैं किस तरह से पक्षियों ने घेर रखा है, पूरा ब्लैक ब्लैक हो रहा था, नीचे से लेके ऊपर तक पूरा ये यहाँ पर ये पक्षियों से भरा पड़ा था। तो इसलिए मैंने वीडियो को शूट किया क्योंकि यहाँ पर लगा हुआ था जाम, तो मैंने सोचा चलो आपके साथ ये शेयर करती हूँ, पूरा पक्षियों से भरा पड़ा था। तो फ्रेंड्स हमारी दिल्ली इतनी अच्छी है, इतनी सुंदर है और आप देख सकते हैं तो यहाँ पर आ, कितना अच्छा नज़ारा है। नाइट में जैसे ही हम वहाँ से वापस हो रहे थे तो मैंने यहाँ पर आपको ये आ, मतलब वीडियो को शूट किया क्योंकि यहाँ का नज़ारा इतना सुंदर था ना, और गाड़ी के अंदर से वीडियो ली गई है। प्लीज़ फ्रेंड्स बताइएगा कि कितना अच्छा यहाँ का व्यू लग रहा है ना, क्योंकि नाइट है और लाइटिंग और वह भी रोड, और आजकल रोड ना बहुत ही अच्छे अच्छे बन गए हैं। हमारे आ, मतलब कुछ हो ना हो लेकिन रोड बहुत अच्छे अच्छे बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर ये देख रहे हैं आप, यहाँ पर ये किसान आ, किसानों के टेंट तंबू लगे हुए हैं जो कि पिछले साल से आ, किसानों ने अपना यहाँ पर आंदोलन चलाया हुआ है, धरना धरना मतलब धरना देकर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर ये उनके टेंट तंबू हैं जो कि एक रोड उन्होंने पूरी तरह से आ, अपने बसेरा बनाया हुआ है और क्यों ना बनाए बसेरा। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आपसे बात कर रही हूँ क्योंकि हमारे किसान जो लोग हैं सरकार को जैसे कि कोई लोग नौकरी करते हैं या कोई भी जॉब करते हैं उनकी चीज़ों में एक कमी कर लें लेकिन सरकार को किसानों की मांग को पूरा करना चाहिए क्योंकि वही हमारा अन्नदाता है। यदि अन्न है तो इंसान ज़िंदा है अन्न नहीं है तो इंसान के लिए बहुत मुश्किल है अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना जीना। तो किसान हमारा अन्नदाता है। एक चीज़ हमारे लिए हमारे कोई भी नौकरी वाले जो भी होते हैं फ्रेंड्स उनकी चीज़ों में उनकी उसमें कमी करे सरकार किसी भी चीज़ में कमी करे। मैं अपनी वीडियो के यहाँ से यह बोलना चाहूँगी कि जो किसानों की मांग है सरकार को किसानों की मांग को पूरा करना चाहिए। तो अभी पता नहीं क्या हो रहा है पिछले साल से मैं देख रही हूँ और अभी भी कुछ ना कुछ यहाँ पर किसान करने वाले हैं रैली वगैरह या फिर उनकी महापंचायत होने वाली है। तो यहाँ पर सरकार अभी उनका फैसला पूरी तरह से उनके पक्ष में नहीं दिया है। तो यहाँ पर पूरे रोड पर किसानों का ही तंबू टेंट वगैरह जो भी था अपना पूरी तरह से खाने पीने का सोने का यानी कि पूरी तरह से घर बार छोड़ करके वो रोड पर पड़े हैं। किसी को शौक़ नहीं होता है देखो अपना अच्छा खासा ज़िंदगी जीते हुए और यहाँ पर रोड पर आकर बैठे क्योंकि उनकी कुछ आ, मतलब फ़सलें के बारे में जो भी कुछ है उनका मांग पूरी नहीं हो रही है। तो वो एक अपने लिए नहीं जो भी बैठे हैं वो अपने लिए पूरी देश की जनता के लिए यहाँ पर बैठे हैं क्योंकि जो भी उनका हक है वो एक के लिए नहीं है पूरी आ, किसान लोगों के लिए तो सबको यहाँ पर आना चाहिए उनका साथ देना चाहिए जो भी यहाँ पर बैठे हुए हैं और अपनी मांग के लिए अड़े हुए हैं तो उनका साथ भी देना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये मतलब बहुत बुरा लगता है कि किसान लोग बेचारे दिन रात यहाँ पर ठंड में गर्मी में या बरसात में रोडों पर आ, बैठे हुए हैं तो अपने बच्चों को छोड़ करके। तो फ्रेंड्स बहुत मतलब अजीब सा लगता है जब किसान लोगों को देखते हैं। किसी को शौक़ नहीं होता इस तरह से रोड पर आके ज़िंदगी को बिताना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो लाइटिंग कितनी बढ़िया लग रही है ना। मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर प्लीज़ मेरे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मतलब व्यू फ्रेंड्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। बहुत परेशान हो रही हूँ, अब डी डी मोटिवेट हो रही हूँ मैं। सॉरी friends <laughs> कुछ भी बोल देते हैं कभी कभी तो ऐसा ना करो कि कोई यदि आगे बढ़ रहा है तो उसको पीछे ले जाया जाए। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को और यदि मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज की वीडियो मेरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।